नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी फॉर UPSC PCS में स्वागत है। हम लोग Ncert ओल्ड वाले से Ancient history पढ़ रहे थे और इसमें तीसरे चैप्टर तक मैंने करवा दिया था। चौथा चैप्टर जो है वो है कि भूगोल इतिहास को किस प्रकार से प्रभावित करता है। तो इसको पढ़ाने के लिए डिटेल मैप की ज़रूरत पड़ती है जो मेरे पास अभी नहीं है, नहीं तो मैं आपको पढ़ा देता। तो चौथा चैप्टर मैं स्किप कर रहा हूँ, लेकिन आपको पढ़ाऊँगा ज़रूर जब मैं बोल रहा हूँ तो। तो आज हम लोग कौन सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं? प्रस्तर युग और आदिम मानव। जो आप बुर्ज होम का नाम सुनते हैं या आप चिरांद का नाम सुनते हैं बिहार में, या नर्मदा घाटी का नाम सुनते हैं कि वहाँ पर प्राचीन मानव रहते थे, तो ये सब इलाके जो हैं ये किन से जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए हैं दरअसल में आदि मानव से जुड़े हुए इलाके हैं, जहाँ पर आदि मानव यानी कि मानव के जो इससे पहले वाले वंशज थे वो लोग जब रहते थे उसी की बातचीत यहाँ पर हो रही है। आदि मानव वो चरम है जब होमोसेपियंस से होमोसेपियंस से इंसान बन चुके थे हम लोग। होमोसेपियंस से इंसान बनने के क्रम में जो हम लोग जीवन जी रहे थे वही इसमें हम लोग पढ़ेंगे। एक बुक भी है होमोसेपियंस के नाम से, सेपियंस के नाम से, सेपियंस के नाम से बुक है, उसको ज़रूर पढ़िएगा अगर कभी फुर्सत मिले तो। उससे अच्छी बुक तो मैंने नहीं पढ़ी है, मैंने आधी बुक ही पढ़ी है अभी भी, लेकिन बेहतरीन बुक मानी जाती है वो। जब आप उसमें पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो हम मानते हैं कि हर चीज़ के विलुप्तीकरण के पीछे हम मान लेते हैं पर्यावरण के कारण से विलुप्त हो गए, ये सिद्धांत को उसमें झुटलाने की कोशिश की गई। उसमें बताया गया है कि कैसे जब पहली बार होमोसेपियंस ने ऑस्ट्रेलिया में कदम रखा तो ऑस्ट्रेलिया को उसके बाद से 75% से ज़्यादा जो वहाँ के जीव जंतुओं की प्रजाति थी वो विनाश हो गई और वो समाप्त हो गई। यानी कि पर्यावरण ने उनको बर्बाद नहीं किया, होमोसेपियंस जो थे, हमसे पहले वाले पूर्वज जो थे, वो जहाँ जहाँ पर गए, जैसे जैसे गए, वैसे वैसे वहाँ पर चीज़ें बदलती गई। उन्होंने ये भी बताया गया उस बुक में कि आप ऊपर देखिए, रूस का भाग देखिए और यूएसए का अलास्का का भाग देखिए अपने मैप में, उसमें बीच में पतली सी बेरिंग की जलसंधि आती है। पहले वो बेरिंग की जलसंधि नहीं थी, वहाँ पर बर्फ़ जमे हुए थे और इसके कारण से आसानी से रूस से अमेरिका तक पैदल यात्रा करके जो जीव जंतु हैं वो कहाँ से गए, सेपियंस कहाँ से गए, तो रूस से अमेरिका की तरफ यात्रा करके गए थे। क्योंकि बहुत बड़ा समुद्र है इस तरफ से, तो यूरोप की तरफ से बीच में अटलांटिक महासागर है और एशिया की तरफ से प्रशांत महासागर है, लेकिन ऊपर से ये जुड़ा हुआ था, जिसके कारण से रूस से कहाँ तक लोग चले गए, वर्तमान के रूस से तो अमेरिकी के जो भूमि है वहाँ तक चले गए। और वहाँ पर जाने के बाद वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बदल गई धीरे धीरे। और ये भी बताया गया उसमें कि जो मानव है, मानव का जो मसल्स है वो इसीलिए कमज़ोर रह गया क्योंकि मानव के शरीर का अधिकांश एनर्जी, ध्यानपूर्वक सुनिएगा, माहौल बना रहा हूँ भी पढ़ाने का, पढ़ा नहीं रहा हूँ ये अभी चैप्टर। मानव के शरीर का अधिकांश एनर्जी जो है वो मानव के मस्तिष्क को डेवलप करने में, यानी कि मानव का जो दिमाग होता है इसको डेवलप करने में अधिकांश एनर्जी मानव की खपत हो गई। इसलिए मनुष्य का, मानव का जो मसल्स है, जो हाथ है, जो पैर है, वो कमज़ोर होते चले गए। जैसे इसका एग्जाम्पल मैं देता हूँ, आप समझ जाएंगे। जैसे आप गोरिल्ला को एक देखिए, गोरिल्ला तो जानते ही होंगे, गोरिल्ला को देखिए वो कितना बड़ा और ताकतवर दिखता है, और वहीं पर इंसान, इंसान क्या है, गोरिल्ला और इंसान कभी एक ही जैसे होते थे, लेकिन इंसान आपको शारीरिक रूप से कमज़ोर दिखेगा, लेकिन गोरिल्ला को हम पिंजरे में बंद करके रखते हैं और अपने बच्चों को दिखाने के लिए ले जाते हैं म्यूजियम में या चिड़ियाघर में। तो ये कैसे संभव हुआ? क्योंकि इंसान का जो शरीर था वो कंधे के बगल से, कंधे के पास से धीरे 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 कमज़ोर होने लग गया, क्योंकि हमारी सारी एनर्जी जो है वो मस्तिष्क के तहत प्रभावित होने लग गई, प्रवाहित होने लग गई, और मस्तिष्क का विकास बहुत ही तेज़ी से हुआ मानवों में, होमोसेपियंस में, और जो बाकी जो जीव जंतु थे उसके समका, समकालीन समकक्ष जो जीव जंतु थे वो पिछड़ते चले गए। तो ये बहुत ही सुंदर थ्योरी उस बुक में दिया हुआ है। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इन्हीं चीज़ों का आगे जाकर विस्तार हुआ जब मानव ने पत्थर और लकड़ी का उपयोग करना शुरू कर दिया। तब यकीन मानिए, जो आग है, आग का आविष्कार दुनिया में आज तक का सबसे बड़ा आविष्कार है, आग और पहिया का। उसने सिविलाइजेशन को बदल कर रख दिया। उसके बाद भी बहुत सारे आविष्कार हुए, लेकिन आग और पहिया का आविष्कार ऐसा आविष्कार है जिसने पूरे मानव सभ्यता को बदल कर रख दिया। मानव तो उसमें बन ही रहे थे। तो इन्हीं सब चीज़ों को डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक भूमिका बन गया कि क्या है सेपियंस क्या होते थे, होमोसेपियंस क्या होते थे। अगर आप देखेंगे इतिहास के बच्चे डिटेल में पढ़ते हैं तो दस पीढ़ियों को हम लोग पढ़ते हैं, निएंडरथल और भी बहुत सारे, मुझे तो नाम भी याद नहीं आते इनके। बहुत सारी पीढ़ियों के बाद अंत में आता है होमोसेपियंस। ओके, तो इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए देखते हैं आगे क्या है इस अपने इतिहास के बुक में। पूरा पाषाण, पाषाण का तात्पर्य होता है पत्थर, पत्थर, पत्थर होता है पाषाण का तात्पर्य। ओके, आखेटक और खाद्य संग्रह। पृथ्वी 400 करोड़ वर्ष से अधिक पुरानी है। पृथ्वी कितनी पुरानी है? 400 करोड़, 4 अरब साल पुरानी पृथ्वी है। और मानव का इतिहास अगर सबसे देखें भारत में तो सभ्यता वाला मानव कब से है? तो 3000 ईसा पूर्व मान लीजिए कि जो हड़प्पा संस्कृति के लोग था वो लोग बहुत सभ्य थे, तो 3000। आप एक काम कीजिए, जिसके पास 4 अरब रुपया हो उससे आप 3000 छोड़िए, 1 लाख रुपया ही उससे चोरी करके भाग जाइए, क्या उसको कोई फर्क पड़ेगा उतना? 4 अरब रुपया जिसके पास हो। कोई हमारा इतिहास में मानव का इतिहास जो है उस पृथ्वी के इतिहास का 1% से भी कम का हिस्सा है। तो इसी हिसाब से थोड़ा सा अपना आकलन करके हम लोग पढ़ाएंगे। देखिए क्या है कि इसकी परत के विकास से 4 अवस्थाएं प्रकट होती हैं। चौथी अवस्था चतुर्थिक यानी कि क्वाटरनरी कहलाती है। क्वाटरनरी तो आप लोगों ने ज्योग्राफी में भी पढ़ा होगा, जिसके दो भाग हैं, अति नूनन, अति नूतन यानी कि प्लिस्टोसीन और अद्यतन यानी कि होलोसीन कहा जाता है इसको। अभी तक तो जो कुछ मैं बोल रहा हूँ अंग्रेजी में भी वही कहलाता है। ओके, इससे पूर्व 20 लाख और दस हज़ार वर्ष के बीच था और दूसरा आज से लगभग दस हज़ार वर्ष पहले शुरू हुआ था, यानी कि जो पहला वाला है वो 20 लाख से दस हज़ार वर्ष तक रहा। और जो दूसरा है होलोसीन युग है, ये रहा है आपका आज से लगभग दस हज़ार वर्ष पहले शुरू हुआ था। कहा जाता है कि मानव धरती पर प्लिस्टोसीन के आरंभ में पैदा हुआ। जब प्लिस्टोन्यूर, ये, प्लिस्टोसीन युग शुरू हो रहा था, उसी आरंभ में मानव का जन्म हुआ था। इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि कई बार यही चीज़ pt में पूछ लिया जाता है। ओके, इसी समय में असली गाय, असली हाथी और असली घोड़ा भी उत्पन्न हुआ। असली का तात्पर्य क्या है? देखिए, ये सारे जीव क्रम जो हैं ये डेवलप होते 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 बने हैं। जैसे एक मैं एग्जांपल देता हूँ, पहले जो जीव बने थे साइनोबैक्टीरिया का आपने नाम सुना होगा, वो समुद्र में आए और उन्होंने ही ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा उत्पन्न किया। तो ऑक्सीजन को उत्पन्न होने के बाद क्या हुआ, जीवन का थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर मात्रा शुरू हो गया। धीरे धीरे जीवों का विकास शुरू हुआ। शुरुआत में ऐसे जीव बने जिनके अंदर में कोई भी हड्डी या कोई भी अस्थि नहीं होती थी। जैसे जल में पाए जाने वाली जो मछली होती है उनके अस्थि, अस्थियों की संख्या उनमें बहुत कम होती है, बहुत पतली होती है। फिर, फिर विशालकाय मछलियाँ आईं जिनके अंदर अस्थियाँ बहुत बड़ी मात्रा में थी। फिर कुछ ऐसे जीव आए जो जल में भी रह सकते थे और थल पे भी चल सकते, जैसे मगरमच्छ एक उदाहरण ले सकते हैं, जैसे आप सरीसृप में सांप उदाहरण ले सकते हैं। इन्हीं से डेवलप होते होते सारे जीवों का विकास वहीं से हुआ है। ओके, तो इसीलिए बोला जा रहा है कि असली हाथी असली घोड़ा, इसका तात्पर्य यही हो रहा है। ओके, परंतु लगता है यह घटना अफ्रीका में लगभग 26 लाख वर्ष पहले हुई होगी। एक चीज़ को और सुनिए, आपको नहीं पता होगा तो, जो अफ्रीका महादेश है पूरे दुनिया में यहीं से सेपियंस का, आ, जो यहीं से सारे दुनिया में चल चल कर कौन लोग गए, तो जो आधुनिक मानव आपको देखते हैं, सबसे पहला उनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो अफ्रीका में ही हुआ था। और अफ्रीका से ही चल चल कर ये पूरे दुनिया भर में फैले, धीरे धीरे करके कालक्रम में फैले हैं। तो पहला मानव का हमें प्रमाण कहाँ पर मिलता है, अभी तक का जो साक्ष्य है तो उसमें अफ्रीका में ही मिलता है। ओके, आदि मानव के जीवाश्म फॉसिल भारत में नहीं मिलते हमें। भारत में आज तक हमें आदि मानव का जीवाश्म नहीं मिला है। मानव के प्राचीनतम अस्तित्व का संकेत द्वितीय हिमवर्त ग्लेशियन काल के बताए जाते वाले संचय में मिले पत्थर और औजारों से मिलता है, जिनका काल लगभग में ढाई लाख ईसा पूर्व रखा जाता है। लेकिन हाल ही में महाराष्ट्र के बोरी नामक स्थान से जिन तथ्यों की रिपोर्ट आई है, महाराष्ट्र के बोरी के बारे में यूपीपीएससी में सवाल पूछा जा चुका है, क्योंकि आपके Ncert में इसका जिक्र है। हाल ही का मतलब ऐसा मत समझिएगा 2019 में आया है, ये ओल्ड Ncert 2007-8 में छपा था ये, तो उससे पहले का चीज़ें होगा ये। ओके, उसके अनुसार मानव की उपस्थिति भी और भी पहले तक 14 लाख पूर्व आंकी गई है, पर इस विषय पर और खोज की जरूरत है। अब मालूम होता है कि अफ्रीका की अपेक्षा भारत में मानव बाद में बसे। हालांकि इस महाद्वीप का पाषाण तकनीक मोटे तौर पर इसी तरह से विकसित हुआ जिस तरह से अफ्रीका में हुआ था। पाषाण तकनीक का मतलब है पाषाण के बने हथियार या बर्तन जो भी मिलते हमें, ये तथाकथित उसी तरह के हैं जैसे अफ्रीका में यूज होते थे, जैसे बाकी जगहों पर यूज होते थे।
भारत में आदि मानव पत्थर के अनगढ़ व अपरिष्कृत औजारों का इस्तेमाल करते थे। अनगढ़ का मतलब जिसको गढ़ा ना गया हो, जिसको पॉलिश नहीं किया गया हो, ओके। और अपरिष्कृत औजारों का उपयोग करते थे। ऐसे औजार सिंधु, गंगा और यमुना के कछारी मैदान को छोड़ सारे देश में पाए गए। कछारी मैदान में क्यों नहीं पाए गए हैं? क्योंकि सिंधु गंगा का जो कछारी मैदान है, यहाँ पर लगातार बाढ़ आती रही है, बारिश होता रहता है, पानी आया है, मिट्टी हटते रहते हैं, मिट्टी की नई परत बनती रहती है, तो ये सारे पत्थर जो होते हैं ये बिखर जाते हैं, ये कहीं भी टिकते नहीं हैं। लेकिन आप नर्मदा नदी के घाटी में जाएंगे, आप नीचे के विंध्य श्रेणी में जाएंगे तो वहाँ पर पत्थर और उनके बीच में ये साक्ष्य जो होते हैं ये सुरक्षित तरीके से रखे पाए जाते हैं, इसीलिए हमें वहाँ पर मिल जाते हैं, ओके। तराशे पत्थर के औजार और फोड़ी हुई गिट्टियों से वे शिकार करते थे, पेड़ काटते थे और अन्य कार्य भी करते थे। कौन करते थे? तो आदि मानव, आपके और हमारे पूर्वज। इस काल में मानव अपनी खाद्य कठिनाइयों से ही बटोरता था और शिकार से जीता था। जो अपना खाने पीने की चीज़ होती थी वो कठिनाई से बटोरता था और शिकार से ही जीता था। इसका हमें प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो जो आपको आ, सुनते हैं कि मध्य प्रदेश में एक गुफा है जिसका नाम है भीमबेटका की गुफा, वहाँ पर मानव की आकृति भी पाई गई है। नाचते गाते मानव दिखते हैं बहुत सारे, इसी तरीके में जैसे मैं बना रहा हूँ इसी प्रकार से दिखते हैं। और इनके हाथ में छोटे छोटे भाला दे दीजिए, यहाँ पर एक पशु बना दीजिए, पशु बहुत गंदा बन देता है, पता नहीं कौन सा चीज़ बन गया ये। तो जो भी पशु बनता है उसका शिकार करते हुए उनको दिखाया गया है। तो ये सब हमें प्रमाण मिलता है कि वो लोग भी जानते थे शिकार करना, ओके। यह अवस्था सामान्यतः 9000 ईसा पूर्व तक बनी रही होगी। 9000 ईसा पूर्व यानी कि ईस्वी शुरू होने से भी 9000 वर्ष पूर्व, आज से 11000 वर्ष पूर्व, आज से 11000 वर्ष पूर्व, आज से 11000 वर्ष पूर्व, ओके। पुरापाषाण काल के औजार छोटा नागपुर के पठार में मिलते हैं। अभी मैंने बताया आपको विंध्यन श्रेणी और पठारी भाग में आपको औजार, हथियार ये सब मिल सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, और औजार छोटा नागपुर पठार से मिले एक लाख ईसा पूर्व के हो सकते हैं। ऐसे औजार जिनका समय बीस हज़ार ईसा पूर्व से दस हज़ार ईसा पूर्व के बीच में है, आंध्र प्रदेश के कुरनूल शहर से लगभग पचपन किलोमीटर की दूरी पर मिले हैं। देखिए अब ध्यानपूर्वक सुनिएगा, ये जो मैं शहरों के नाम ले रहा हूँ, जगहों के नाम ले रहा हूँ, क्या मैं ऐवें ही बता रहा हूँ क्या? ये सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। यूपीएससी Mains में ऑप्शनल में एक आ, सवाल आता है पचास नंबर, आज ही किसी ने ग्रुप में पूछा था किस तरह से करते हैं। तो इन जगहों को मैप पर लोकेट भी करना होता है आपको। अगर उपेंद्र सिंह मैम के आपने बुक पढ़ी होगी Ancient history की, तो उसमें भी जो लोकेशन होता है बहुत ही स्पष्ट दिया होता है। एनसीईआरटी में भी लोकेशन मैं दिखाऊंगा आपको। और ये लोकेशन से जुड़ा हुआ सवाल Mains में पूछे जाते हैं। जैसे नर्मदा घाटी के बारे में या छोटा नागपुर के पठार के बारे में है तो वो यहाँ से दे देगा आपको, बोलेगा इस जगह के बारे में बताइए। अब इस जगह का पूरा पाषाण से लेकर मध्यकाल से लेकर वर्तमान में जो अगर चर्चा में है ये जगह, तो उसके बारे में आपको लिखना होता है पचास से साठ शब्दों में पूरा का पूरा। या तो सवाल में लिख देगा कि प्राचीन भारत में इन जगहों के बारे में बताइए, तो आप प्राचीन भारत में उनसे जुड़े फैक्ट बता सकते हैं। तो इसलिए जगह आपको न केवल याद होने चाहिए स्टेट वाइज, बल्कि अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल के साथ यूपीएससी देने की कोशिश करते हैं तो आपको उस जगह का लोकेशन भी याद होना चाहिए, मैप पर, मैप पर लोकेशन याद होना चाहिए, ओके।
इसके साथ ही हड्डी के उपकरण, पशुओं के अवशेष भी मिले हैं। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के बेलन घाटी में जो पशुओं के अवशेष मिले हैं उनसे ज्ञात होता है कि बकरी, भेड़, गाय, भैंस आदि मवेशी भी पाले जाते थे। फिर भी पुरापाषाण युग की आदिम अवस्था का मानव शिकार और खाद्य संग्रह पर ही जीता था। मुख्य रूप से पशुपालन थोड़े बहुत होते थे, लेकिन मुख्य रूप से खाद्य संग्रह पर ही जीता था। खाना इकट्ठा करो, खाओ और बस सो जाओ, फिर अगले दिन खाना इकट्ठा करो, खाओ, सो जाओ। यानी कि मानव अभी भी स्टोर करना नहीं सीख पाया था चीज़ों को। ऐसा नहीं हो रहा था, ऐसा नहीं था कि उनके पास रखने के सामान हो गए हों जिसमें वो रख रहे हों, ऐसा नहीं था। ओके, इस तरह के कुछ लोग तो आधुनिक काल तक पर्वतों और गुफाओं में रहते थे। इस तरह के कुछ लोग, जैसे अगर आपको मैं बताऊं कि इस युग के लोग आज आपको दिखते हैं क्या पृथ्वी पर? बिल्कुल देखते हैं, अपने देश में ही रहते हैं। बताइए कहाँ? तो सेंटलीज, कहाँ पर? सेंटलीज, ये एक प्रजाति है पुरानी, और जोड़बो, सेंटलीज और जोड़बो है या कोई और है, ये कहाँ पर रहते हैं? अंडमान में रहते हैं। अंडमान में आज भी अंडमान निकोबार आइलैंड में इसी प्रकार से जीवन जीते हुए लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन को आगे नहीं बढ़ा। वो आज से ग्यारह हज़ार साल पहले जो जीवन जी रहे थे आज भी वही जीते हैं। वो उसी प्रकार से बिना कपड़ों के रहते हैं आज भी। आज भी मैं कह रहा हूँ दो हज़ार तेईस ईस्वी में भी वो उसी प्रकार से रहते हैं। तो क्या इस तरह के लोग आज भी हैं? बिल्कुल हैं। आदि मानव के स्टाइल में ही वो जीवन जीते हैं। तीर धनुष से शिकार करते हैं, खाना खाते हैं और रहते हैं जंगल में। और इनकी आबादी बहुत कम बची हुई है। 2011 में सेंसस करने जब भारत सरकार पहुंची थी तो इन लोगों ने तीर धनुष बना बाँध चलाए थे हम पर, लेकिन भारत सरकार उनको छोड़ दिया। उस आइलैंड पर भी नहीं लोगों का जाना जाना लोगों का वर्जित है, उस पर आप जा नहीं सकते हैं। लेकिन कई सारे लोग जहाज़ों पर, छोटे छोटे जहाज़ों पर फल वगैरह छोड़ के वहाँ आ जाते हैं। तो ऐसे लोग आज भी अपने यहाँ हैं, अपने देश में, भारत देश में हैं। ओके, भारत के पुरापाषाण युगीन सभ्यता का विकास प्लीस्टोसीन काल के हिमयुग के युग में हुआ। यद्यपि पत्थर के औजार के साथ मानव अवशेष जो अफ्रीका में मिले हैं वे 26 लाख वर्ष पुराने माने जाते हैं, तथापि यदि हम भारत में मिली बोरी की सामग्री को छोड़ दें तो पत्थर के औजारों से स्पष्टता लक्षित मानव की प्रथम उपस्थिति मध्य प्लीस्टोसीन अर्थात 5 लाख पर वर्ष पूर्व के, पूर्व की ही नहीं ठहरती है। प्लीस्टोसीन काल में पृथ्वी की, देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, पृथ्वी की सतह का बहुत अधिक भाग खासकर अधिक ऊंचाई पर उसके आसपास का स्थान बर्फ की चादर से ढका रहता था। यानी कि एक तरह से शीत युग था ये, और शीत युग था ये एक तरह से, और इसमें पूरा बर्फ से ढका हुआ रहता था। किंतु पर्वतों को छोड़ उष्णकटिबंधीय क्षेत्र बर्फ से मुक्त था। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो है अपने यहाँ पर्वतों का अगर छोड़ छोड़ दें तो बाकी एरिया जो था वो बर्फ से मुक्त था, उस पर बर्फ नहीं थे, बल्कि वहाँ पर दीर्घकाल तक भारी वर्षा होती रही और इस कारण से यहाँ पर मानव रहे हैं काफ़ी दिनों तक। ओके, देखिए अगला क्या है, पुरापाषाण युग की अवस्थाएं कौन कौन सी है, आप ध्यानपूर्वक इसको सुनिएगा। पुरापाषाण को बांटा गया है, पुरापाषाण को तीन भागों में बांटा गया है, कौन कौन से? तो एक है आरंभिक पुरापाषाण, एक है आरंभिक पुरापाषाण, एक है आरंभिक पुरापाषाण। उसके बाद से कौन सा आता है, मध्य पुरापाषाण। मध्य पुरापाषाण इंपॉर्टेंट है ये सब, पता नहीं क्यों नहीं समझते हैं बच्चे। उसके बाद से आता है ऊपरी पुरापाषाण, ऊपरी पुरापाषाण। ओके, तीसरे को ऊपरी पुरापाषाण कहते हैं। जब तक शिल्प सामग्रियों के बारे में पर्याप्त जानकारी नहीं मिली, मिल जाती, तब तक मोटे तौर पर पहली अवस्था को पचास, पाँच लाख ईसा पूर्व से पचास हज़ार ईसा पूर्व मानते हैं। पहले को कहाँ से मानते हैं? पाँच लाख से लेकर पचास हज़ार ईसा पूर्व तक ये समय था। ओके, दूसरे को मानते हैं पचास हज़ार से चालीस हज़ार ईसा पूर्व तक। मध्य पाषाण कब से कब तक है? तो पचास हज़ार ईसा पूर्व से चालीस हज़ार ईसा पूर्व तक का काल मध्य पाषाण का है। और तीसरा कब से कब तक है? तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि तीसरा जो कार्यकाल रहा है और चालीस हज़ार ईसा पूर्व से दस हज़ार ईसा पूर्व के बीच में रखा जाता है इसको। चालीस हज़ार ईसा पूर्व से चालीस हज़ार ईसा पूर्व से दस हज़ार ईसा पूर्व तक आ, रखा जाता है इसको। ओके, इतना तो क्लियर है। कई बार इनके यही पूछ लिया था कब से कब तक इनको रखा जाता है, तो इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। छोटे छोटे फैक्ट हैं जो आपके pt मदद कर सकते हैं और इतिहास को समझने में मदद कर सकते हैं। पर चालीस हज़ार से पंद्रह हज़ार ईसा पूर्व के बीच दक्कन के पठार में मध्य पुरापाषाण युग तथा ऊपरी पुरापाषाण युग दोनों के औजार मिलते हैं हमें। कब कहाँ पर मिलते हैं? तो दक्कन में हमें इनके औजार मिलते हैं। कब से कब तक वाले? तो चालीस के से लेकर पंद्रह के के बीच वाले हमें औजार कहाँ पर मिले हैं? तो हमें मिले हैं दक्कन के पठारी भागों में। अधिकांश आरंभिक पुरापाषाण युग हिमयुग में गुजरा है, यानी कि बर्फ का युग जो था, आइस एज था। इसका लग, इसका, इसका लक्षण कौन कौन सा है? देखिए लक्षण से सवाल कैसे पूछे जाते हैं। यूपीएससी ने pt में पूछा था सवाल कि निम्न से कौन कौन से लक्षण पुरापाषाण युग के माने जाते हैं, और वहाँ पर चार पांच ऑप्शन दे देता, उसमें से सेलेक्ट करना होता है। लेकिन पहले पूछता था यूपीएससी, अब नहीं पूछता है इस चैप्टर से pt में सवाल। अभी तक तो नहीं पूछा, क्या पता कल को पूछ ले तो कोई बता नहीं सकता हूँ मैं। लेकिन अभी जो हाल फिलहाल पाँच सात सालों का दस सालों का सवाल देखेंगे तो उसमें नहीं पूछा गया। ओके, अधिकांश आरंभिक पुरापाषाण युग हिमयुग में गुजरा था और इनके लक्षण कौन कौन से होते हैं? अब लक्षणों को ध्यानपूर्वक ध्यान रखिएगा। कुल्हाड़ी या हस्त कुठार, हैंड एक्स जिसको कहा जाता है, विदारणी या जिसको क्लीवर कहा जाता है, ये सब हथियार होते हैं छोटे छोटे। खंडक या चौपर का उपयोग होता था। भारत में पाई गई कुल्हाड़ी काफ़ी हद तक वैसी ही है जैसे पश्चिम एशिया, यूरोप और अफ्रीका में मिली है। भारत में भी कुछ कुछ वैसी ही कुल्हाड़ी मिली है। कब का? तो हमें मिला है ये पूरा पाषाण युग का, पूरा पाषाण युग का मिला है। ओके, पत्थर के औजार को मुख्यतः काटने, खोदने और छीलने का काम लिया जाता था। आरंभिक पुरापाषाण युग के स्थल अब पाकिस्तान में पड़ी पंजाब की सोन या सोहन नदी घाटी में पाए जाते हैं। पंजाब में एक जगह है वर्तमान के पाकिस्तान में जिसको सोहन नदी घाटी कहा जाता है, वहाँ पर हमें पुरापाषाण युग के स्थान मिले हैं। तो सोहन नदी घाटी कहाँ पर है वर्तमान में? तो ये वर्तमान के पाकिस्तान के पंजाब इलाके में है। कई स्थल कश्मीर और थार भूमि में मिलते हैं। आरंभिक पुरापाषाण कालीन औजार उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में बेलन घाटी में भी पाया जाया है। और ये पूछा गया था यूपीपीएससी में कि बेलन घाटी जो है ये किस युग से संबंधित है, तो ये पुरापाषाण युग से संबंधित है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। मिर्जापुर जिले में बेलन घाटी मौजूद है। जो औजार राजस्थान की मरुभूमि के दिदवाना क्षेत्र से, दिदवाना किस राज्य में है? तो राजस्थान राज्य में है।
बेलन और नर्मदा घाटी में तथा मध्य प्रदेश के भोपाल के पास भीमबेटका की गुफाओं, शैलाश्रयों, शैलाश्रय का मतलब होता है पत्थर का बना हुआ आश्रय या पत्थर का बना हुआ घर, चट्टानों से बने आश्रय मिले हैं। वे मोटा मोटी लगभग में एक लाख ईसा पूर्व के हैं। शैलाश्रयों का उपयोग मानव के ऋतुकालिक बसेरे के रूप में किया जाता होगा। ये अंदाज़ा लगा रहे हैं कि मानव वैसे तो सामान्य तौर पर खुले छत के नीचे ही रहता था जंगलों में, लेकिन शैलाश्रय इसलिए बनाते थे, पत्थर का आश्रय, स्टोन का घर इसलिए बनाते थे, या बनाते क्या होंगे, रहने आ जाते थे गुफाओं में, क्योंकि वर्षा ऋतु या मान लीजिए कोई ऐसे कठोर ऋतु आ गई तो जिसमें उनको रहना है तो वो कहाँ पर आ जाते थे, ऋतु आवास के लिए शैलाश्रयों का उपयोग करते थे, तो ऋतु आवास वगैरह करते थे वो लोग। ओके, आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, कहाँ पर करते थे, तो भीमबेटका। भीमबेटका क्या है, तो ये एक प्राचीन गुफा है जो आपके मध्य प्रदेश में भोपाल शहर से अस्सी किलोमीटर की दूरी पर स्थित है भीमबेटका, और यहाँ पर हमें प्राचीन लोगों के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ मिली है। अगला देखिए क्या है कि ये दस हज़ार ईसा और शैलाश्रय के रूप में उपयोग होता था। हस्तकुठार द्वितीय हिम हिमालयी अंतर हिमवर्तन इंटरग्लेशियन के समय में जमाव में मिले हैं, और इस अवधि में जलवायु में नमी कम हो गई थी, इसी समय के हमें क्या मिले हैं, हस्तकुठार या हैंड एक्स वगैरह मिले हैं। मध्य पुरापाषाण युग में उद्योग मुख्यतः पत्थर की पपड़ी से बने वस्तुओं का था। उद्योग तो नहीं ही था, मतलब कि हम तुम्हें पत्थर की पपड़ी का बना हुआ हथियार देते, तुम हमें सेब दे दो, या तुम हमें गन्ना दे दो, तुम हमें फल दे दो, यही इसी को उद्योग बोला है उन्होंने। उद्योग नाम की कोई चीज़ थी ही नहीं। लेकिन मनुष्य जब पृथ्वी पर पहले दिन पैदा हुआ, उसी दिन अर्थशास्त्र भी उसके साथ साथ पैदा हो गया था, अर्थव्यवस्था, क्योंकि वो कुछ खाएगा, किसी से कुछ लेगा, किसी को कुछ देगा, वही तो अर्थशास्त्र का सबसे पहला चीज़ होता है, है ना, बार्टर सिस्टम। मुख्य औजार पपड़ियों के बने विविध प्रकार के फलक, वेधनी, छेदनी और खुरचनी थी। हमें वेधनियाँ फलक जैसे हथियार हथियार जो है मैंने मुख्य उद्योग बोला तो औजार वगैरह सब होते हैं। और एक चीज़ और मैं बताता हूँ, भारी मात्रा मिले हैं। जो आपका इकोनॉमी होता है, इकोनॉमी का जन्म कब से माना जाता है, तो अभी मैंने जो बताया आपको, पहले दिन जब मानव ने किसी भी चीज़ का एक्सचेंज किया होगा ना, उसी दिन से माना जाता है इकोनॉमी का जन्म। क्योंकि बार्टर सिस्टम, बार्टर सिस्टम तो जानते होंगे, वस्तु विनिमय प्रणाली, आपको हम दे रहे हैं चावल, आप उसके बदले हमें सोना दे दो, ओके, इसी को कहा जाता है। पहले यही इकोनॉमी चलती थी, जब मुद्रा का विकास नहीं हुआ था तब यही चलती थी, ओके। देखिए अगला क्या लिखा हुआ है कि मध्य पुरापाषाण स्थल जिस क्षेत्र में मिले हैं वो मोटे तौर पर उसी क्षेत्र में आरंभिक पुरापाषाण स्थल भी पाए गए हैं। जहाँ पर पहले का पूरा पाषाण स्थल था, उसके बाद उसी जगह पर हमें मध्य पाषाण स्थल भी मिले हैं, फिर हमें यहाँ पर नव पाषाण स्थल भी मिलेंगे। हम एक प्रकार के सरल बटिकास्म उद्योग यानी कि पत्थर के गोलों से वस्तुओं का निर्माण देखते हैं जो तृतीय हिमालयी हिमवर्तन के सीधे समकाल में चलता है। इस युग के शिल्प सामग्री नर्मदा नदी के किनारे किनारे कई स्थानों पर, तुंगभद्रा नदी के दक्षिणावर्ती कई स्थानों पर पाई गई हैं। नर्मदा नदी के किनारे और तुंगभद्रा नदी कहाँ पर हो गया, तो विजयनगर साम्राज्य याद कीजिए मध्यकाल में जहाँ पर डेवलप होता है वही इलाका है, तुंगभद्रा नदी के तट का इलाका है, कर्नाटक राज्य में वर्तमान के पाया जाता है। तो कर्नाटक वर्तमान के एमपी और यूपी का इलाका जो है, नर्मदा के किनारे एमपी का इलाका, छत्तीसगढ़ का इलाका भी हो जाएगा थोड़ा सा, सॉरी एमपी का इलाका हो जाएगा, और आपका कौन सा हो जाएगा, और तुंगभद्रा नदी यानी कि कर्नाटक राज्य में आपको दो चीज़ें मिलती हैं, ओके।
अगला देखिए क्या है कि ऊपरी पुरापाषाण अवस्था में आर्द्रता कम थी। इस अवस्था में विस्तार हिमयुग के उस अंतिम अवस्था के साथ रहा जब जलवायु अपेक्षाकृत गर्म हो गई थी। विश्वव्यापी संदर्भ में इसकी दो विशेषताएं हैं, नए चकमक उद्योग की स्थापना और आधुनिक प्रारूप के मानव होमोसेपियंस का उदय। अभी मैंने बताया ना आपको होमोसेपियंस के बारे में। आधुनिक मानव जो, देखिए एक चीज़ समझिएगा, शिकार करना तब शुरू हुआ जब हाथ मुड़े हमारे। पहले हाथ जो होता था आपका, जो आज आपका कलाई है, ये कलाई जो आपका उससे आप मोड़ते हैं या उंगलियों को मोड़ते हैं या किसी लाठी या पेन को पकड़ सकते हैं, ये पेन के पकड़ने के लिए भी हमें सौ डेढ़ सौ हज़ारों वर्षों का जो दूरी है वो तय करना पड़ा, तब जाके मानव के अंदर ये शक्ति आई कि वो पेन को आज के वर्तमान के स्वरूप के जैसे पकड़ सके। अंगूठा नहीं मुड़ता था होमोसेपियंस का और उससे होमोसेपियंस से पहले वाले समय का, तो यानी कि वो चार उंगली से किसी चीज़ पर आप पकड़ बनाने की कोशिश कीजिए, देखिए कितना अच्छा पकड़ बनता है। तो उसी प्रकार के पहले आपको हथियार मिलेंगे जिनको चार उंगली से पकड़ कर चलाया जा सके। ओके, उसके बाद से धीरे धीरे आपका जो कमर है और आप, आपका जो कंधा है वो भी पहले उसी प्रकार से झुका हुआ था। तो जैसे मैंने बताया कि कंधा जब कमज़ोर हुआ तो वो सीधा हुआ समय के साथ धीरे धीरे, और सीधा को वर्तमान मानव के स्वरूप आने में ही हमें लाखों सालों की दूरी तय करनी पड़ी है। तो मैं क्या बता रहा हूँ, वर्तमान का जो होमोसेपियंस जो आप नाम सुनते हैं उनका भी उदय कब होता है, तो इसी समय में होता है होमोसेपियंस का। भारत में फलकों और तक्षणियों ब्लेड्स का इस्तेमाल देखा जाता है जो आंध्र, कर्नाटक, महाराष्ट्र, केंद्रीय मध्य प्रदेश, दक्षिणी उत्तर प्रदेश, बिहार के पठार में और इसके इर्द गिर्द पाए जाते हैं। ओके, ऊपरी पुरापाषाणी अवस्था के मानव के उपयोग के लायक गुफाओं और शैलाश्रय शैलाश्रय भोपाल से दक्षिण चालीस किलोमीटर दूरी पर भीमबेटका में हमें मिले हैं। भीमबेटका जो आपका भोपाल में कुछ देर पहले से ही बता रहा था, वहीं पर मिले हैं। गुजरात के टिब्बों के ऊपरी तलों पर ऊपरी पुरापाषाणकालीन भंडार भी मिला है, जिसकी विशेषता है सलकों, फलकों और तक्षशिलाओं और खुरचनियों का अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में पाया जाना। ये सब हथियार होते हैं जो पाए गए थे उस समय। ओके, इस प्रकार देश के अनेक पहाड़ी ढलानों और नदी घाटियों में पुरापाषाण स्थल पाए जाते हैं, किंतु सिंधु और गंगा के कछारी मैदान में इनका पता तक नहीं चलता है। क्यों? क्योंकि इन इलाकों में ये पाए ही नहीं गए हैं, इसलिए इनका पता नहीं चलता है। अब है मध्य पाषाण। पूरा पाषाण को हमने तीन भागों में बांटा था, तीनों भाग हमने पढ़ लिया पूरा पाषाण का। अब मध्य पाषाण पर हम लोग आ गए। इसमें क्या क्या होता है, इससे थोड़ी सी लाइफ चेंज होनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पर आग का विकास होगा, पहिए का विकास होगा। धीरे धीरे होमोसेपियंस चूंकि बन चुके हैं, अब उनके हाथ मुड़ते हैं सही से, अब उनका कंधा मुड़ता है सही से, उनके सोचने समझने की शक्ति भी डेवलप हो रही है धीरे धीरे, और वो चलना भी सीख रहे हैं, शिकार करना सीख रहे हैं, और पेड़ पर चढ़ना बहुत आसानी से सीख रहे हैं। वो मानव के जैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। धीरे धीरे वो खाद्य संग्रह भी करेंगे। एक शैलाश्रय बनाने का मतलब क्या होता है, एक घर बनाएंगे, वहाँ पर खाद्य संग्रह भी करेंगे धीरे धीरे, और परिवार नामक संस्था का जन्म हो जाएगा। यहाँ से परिवार नामक संस्था का जन्म भी होना शुरू होगा। उसके बाद से फिर कृषि करना सीखेंगे। ये कृषि करना सीखने के बाद क्या होता है, किसी दो या तीन जो उत्पाद होते हैं उसको अपनाकर उसके बाद पूरे मानव के जीवन में पूरा पाषाण काल में, मध्य पाषाण काल में जो हमने उत्पाद अपनाया वो उत्पाद आज तक चलता आ रहा है। वही कृषि की चीज़ें आज भी हम खा रहे हैं। आगे मैं समझाऊंगा आपको डिटेल में ये सब कुछ।
देखिए क्या लिखा हुआ है, ऊपरी पुरापाषाण युग का अंत 9000 ईसा पूर्व के आसपास हिमयुग के अंत के साथ ही हुआ और जलवायु गर्म व शुष्क हो गई। जहाँ जलवायु गर्म और शुष्क हुई, एक पाषाण युग खत्म और दूसरा शुरू हो जाएगा। जलवायु के परिवर्तन के साथ ही पेड़ पौधे और जीव जंतुओं में भी परिवर्तन हुआ। मानव के लिए नए क्षेत्र की ओर अग्रसर होना संभव हो पाया। 9000 ईसा पूर्व से जलवायु की स्थिति में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं हुआ। प्रस्तर युगीन संस्कृति में 9000 ईसा पूर्व में एक मध्यवर्ती अवस्था आई जो मध्य पाषाण युग कहलाई, और बीच में एक ऐसी युग आई जिसको कहा गया मध्य पाषाण युग। ओके, यह पूरा पाषाण युग और नवपाषाण युग के बीच का संक्रमण का काल था। पूरा पाषाण और नवपाषाण, इसके बीच का संक्रमण का काल, यानी कि पूरा पाषाण से हम नवपाषाण की ओर जो जा रहे हैं, इसी समय अवधि को क्या कहा गया? इसी को कहा गया मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल इसी को कहा गया है। ओके, मध्य पाषाण युग के लोग शिकार करने, मछली पकड़ना और खाद्य वस्तुएं बटोर कर पेट भरते थे। आगे चलकर वे पशुपालन, उसके अलावा पशुपालन भी करने लगे और इनमें शुरू के तीन पेशे जो हैं वो पूरा पाषाण युग से चले आ रहे थे। कौन से शुरू के तीन पेशे? तो यहाँ पर देखिए, शिकार करना, मछली पकड़ना और खाद्य वस्तुएं बटोर कर जो पेट पालना था, ये तो पूरा पाषाण से ही चला आ रहा था। लेकिन कृषि जो उन्होंने शुरू किया है, देखिए आगे चल के वो पशुपालन जो शुरू करे, पशुओं को जो पालना शुरू करे, कृषि नहीं, पशुओं का पालना जो शुरू कर रहे हैं वो मध्य पाषाण से शुरू कर रहे हैं। और कोई भी वस्तु जब, कोई भी पशु जब पालतू बनता है तो उसको तीस जनरेशन लगते हैं पालतू बनने में। गाय के तीस जनरेशन तक को जब पालतू बनाकर रखा गया होगा तब इकतीसवीं जनरेशन जो आती है वो पालतू हो जाती है, वो जंगल में नहीं रह पाती है, वो मानवों के बीच में ही उसका जन्म होगा, मानवों के बीच में ही वो रह सकती है। ओके, वो जंगल में सर्वाइव नहीं कर सकती है। अगले देखिए क्या है कि अंतिम पेशा जो है पूरा पाषाण युग से चले आ रहे थे, पर अंतिम पेशा नवपाषाण संस्कृति से जुड़ा है। मध्यपाषाण युग के विशिष्ट औजार हैं सूक्ष्म पाषाण या पत्थर के बहुत छोटे औजार, माइक्रोलिथ्स कहे जाते हैं इनको, माइक्रोलिथ्स कहे जाते हैं, पत्थर के छोटे औजार, सूक्ष्म औजार। अब एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा, आपको ये कभी याद नहीं करना पड़ेगा। क्या हमारा हाथ जो है वो सूक्ष्म औजार को पकड़ने के लिए ज़्यादा फ्लेक्सिबल होना चाहिए कि बड़े औजार को पकड़ने के लिए ज़्यादा फ्लेक्सिबल होना चाहिए? बड़े औजार को आप सारी उंगलियों को मोड़े बिना भी एक बार को थाम सकते हैं हाथ में, लेकिन एक पेन थामने के लिए आपके सारी उंगलियों को अच्छे से मोड़ना ज़रूरी होता है। या छोटे महीन हथियार को थामने के लिए आपके हाथों के बीच में तारतम्यता की अधिक ज़रूरत पड़ती है। यानी कि जो छोटे हथियार हैं वो बाद में बनेंगे, बड़े हथियार जो हैं वो शुरुआत में बनते थे। मध्यपाषाण स्थल राजस्थान, दक्षिणी उत्तर प्रदेश, मध्य और पूर्वी भारत में आपको देखने को मिलते हैं। ये इनके कुछ हथियार देख सकते हैं, पत्थर वगैरह सब काफ़ी इंटरेस्टिंग दिख रहा होगा ये। तथा दक्षिणी भारत में कृष्णा नदी के दक्षिण पाए जाए हैं। इनमें से राजस्थान के बागौर स्थल का उत्खनन भली भांति हुआ है। राजस्थान में कौन सा जगह है? बागौर जगह है, और ये बहुत ही फेमस जगह है। इसके बारे में पूछा गया है यूपीपीएससी में। यहाँ सुस्पष्ट सूक्ष्म पाषाण फलकों का उद्योग था। यहाँ के निवासियों की जीविका शिकार व पशुपालन से चलती थी। कहाँ के? तो बागौर के जो निवासी थे इनकी जीविका कैसे चलती थी? शिकार और पशुपालन से चलती थी।
इस स्थल पर बस्ती ईसा पूर्व पाँचवीं सहस्त्राब्दी, सहस्त्राब्द के आरंभ से पाँच हज़ार वर्षों तक रही है। मध्य प्रदेश में आदमगढ़, मध्य प्रदेश के सामने आदमगढ़ आपको मैच करने के लिए दे देगा और दिया गया है इससे पहले, इसलिए मैं कह रहा हूँ N C E R T detail में पढ़िए। बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ के, मुझे पता है बहुत बड़ी गलती करे, आज न कर फिर वहीं आएंगे घूम के। ओके, इसको इसलिए ध्यान से पढ़िए। मध्य प्रदेश में कौन सा जगह था, तो आदमगढ़ नामक जगह कहाँ पर है, तो वर्तमान के मध्य प्रदेश में है। Very very important. राजस्थान में बागौर पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। देश में प्राचीनतम पशुपालन का साक्ष्य हमें कहाँ से मिलता है, तो राजस्थान के बागौर से मिलता है, राजस्थान के बागौर से मिलता है, राजस्थान के बागौर से मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जिस प्रकार से केसी का, कृषि का हमें कहाँ से मिलता है, तो मेहरगढ़ वगैरह से मिलता है और लहुरा देव से मिलता है। उसी प्रकार से पशुपालन का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है बागौर से, जिसका समय लगभग पाँच हज़ार ईसा पूर्व हो सकता है। राजस्थान के एक पुराने नमक झील सांभर के जमाव के अध्ययन से प्रतीत होता है कि सात हज़ार से छः हज़ार ईसा पूर्व के आसपास पौधे लगाए जाते थे यहाँ पर। ओके, अभी तक मध्यपाषाण युग के कुछ ही उपलब्धियों का वैज्ञानिक काल परीक्षण हो पाया है। मध्यपाषाण संस्कृति का महत्व मोटे तौर पर नौ हज़ार से चार हज़ार ईसा पूर्व तक बना रहा। इसमें संदेह नहीं है कि इससे मध्यपाषाण, इससे नवपाषाण संस्कृति का मार्ग जो है वो प्रशस्त हो गया। प्राचीनतम कुछ कलिकर कलाकृतियाँ देखेंगे, उसके बाद नवपाषाण युग पर हम लोग चले जाएंगे और इन कलाकृतियों से भरपूर मात्रा में सवाल पूछे गए हैं। पूरा पाषाण व मध्यपाषाण युग के लोग चित्र बनाते थे। पूरा पाषाण और मध्य पाषाण युग के लोग चित्र बनाते थे और इनके चित्र के प्रमाण हमें पूरे दुनिया भर में मिले हैं। ऐसा नहीं है केवल भारत में भी में ही मिला है, फ्रांस में भी कुछ ऐसे जगह हैं, कुछ ऐसे गुफाएं हैं, स्पेन में भी कुछ ऐसे गुफाएं हैं, हिस्ट्री ऑप्शनल वाले जो पढ़ते होंगे, और वहाँ पर भी हमें कुछ ऐसे प्रमाण मिले हैं। परंतु मध्य प्रदेश का भीमबेटका स्थल अद्भुत है। यह भोपाल से 45 किलोमीटर की दक्षिण विंध्य पर्वत में अवस्थित है। कौन किस पर्वत श्रेणी में है? तो विंध्य की श्रेणी में है। ये भी ध्यान में रखिएगा, विंध्य की श्रेणी में है ये। वैसे भोपाल ध्यान में रखें तो भोपाल विंध्य की श्रेणी के आस पड़ोस में ही है, इतना तो आपको पता होना चाहिए। इसमें 10 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में बिखरे, 10 वर्ग किलोमीटर बहुत बड़ा एरिया है ये। 500 से भी अधिक चित्रित गुफाएं हैं। इन गुफाओं के चित्र पूरा पाषाण काल से मध्य पाषाण काल तक के बने हुए हैं और कुछ श्रृंखलाओं में तो हाल के समय तक के, परंतु इसके अनेक गुफाएं मध्य पाषाण काल के बने हुए हैं। कहाँ पर? तो भीमबेटका में। भीमबेटका के बारे में सवाल पूछा गया था। देखिए आगे क्या लिखा है। बहुत सारे पशु, पक्षी और मानव चित्रित हैं। स्पष्टतः इन कलाकृतियों में चित्रित अधिकांश पक्षी और पशु वे हैं जिनका शिकार जीवन निर्वाह के लिए किया जाता था, जिनको मारा जाता था, हंटिंग किया जाता था जीवन जीने के लिए। ओके, उनको खा के जीते थे। अनाज पर जीने वाले परजीवी पक्षी उन आरंभिक चित्रों में नहीं पाए जाते हैं। उसमें ऐसे जीव, उसमें ऐसे पक्षी नहीं मिले हैं जो अनाज खाकर जीते थे। समझ में आ रहा है कुछ?
क्योंकि वे चित्र अवश्य आखेट या खाद्य संग्रह पर आश्रित अर्थव्यवस्था संबद्ध होंगे। आखेट का मतलब होता है शिकार, हंटिंग या खाद्य संग्रह वाली अर्थव्यवस्था के बारे में वो चित्र पूरा पूरी डिटेल में बताता है। यह बड़ी रोचक बात है कि मिर्जापुर जिले में अवस्थित बेलन घाटी में विंध्य पर्वत के उत्तरी छोर पर पुरापाषाण काल की तीनों अवस्थाएँ एक के बाद एक पाई जाती हैं। इसके बाद लगातार मध्य पाषाणिक और नवपाषाणिक अवस्थाएँ पाई जाती। कहाँ पर? तो बेलन घाटी में, मिर्जापुर जिला, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश मिर्जापुर वेब सीरीज के लिए नहीं फेमस है, उसके लिए इतिहास के लिए भी फेमस है। ओके, आगे बढ़ें। यही बात नर्मदा घाटी के मध्य भाग में है, किंतु कई क्षेत्रों में नवपाषाण संस्कृति मध्यपाषाण परंपरा के बाद आती है। यद्यपि यहाँ परंपरा लौह युग के आरंभ तक अर्थात एक हज़ार ईसा पूर्व तक चलती रही। जो नवपाषाण का काल है, वो नवपाषाण जो है वो कब तक चलता रहेगा? एक हज़ार ईसा पूर्व तक चलता रहेगा। उसके बाद से लोहे का आविष्कार हो जाता है और उसके बाद से फिर कलयुग यानी कि लोहे का युग शुरू हो जाता है उसके पश्चात। ओके, नवपाषाण नियोलिथिक युग अब खाद्य उत्पादक पर आ गए। देखिए अभी तक कौन कौन सा था? खाद्य संग्रह करते थे हम लोग, ओके, आखेट करते थे हम लोग। आखेट, आखेट का मतलब होता है शिकार, हंटिंग, आखेट करते थे। मध्य पाषाण में थोड़ा बहुत पशुपालन का हमें ज्ञान हो रहा था, लेकिन मुख्य रूप से हमने पशुपालन कहाँ पर किया? नवपाषाण में। अब हम लोग क्या करेंगे? खाद्य उत्पादन, बस यहीं से इंसान बदल जाएगा। खाद्य उत्पादन का तात्पर्य होता है कि स्थिर जीवन, वो एक जगह खेत बनाएगा, वो एक जगह निवास करेगा, एक जगह घर बनाएगा, जिसकी जितनी हैसियत वो उतना उत्पादन करेगा। एक जगह जब निवास करेगा तो उस उत्पादन करेगा तो उसको समय मिलेगा अपने परिवार के साथ व्यतीत करने का, क्योंकि फसल जो होता है वो फसल क्या होता है, फसल ऋतुओं में होती हैं। चार महीने उसको तैयार होने में लगते हैं, मान लीजिए तीन महीने, तो चार तीन महीने खाली बैठेगा वो, और वो क्या करेगा, अपने परिवार के साथ समय बिताएगा। परिवार के साथ समय बिताने का तात्पर्य क्या है, यहाँ पर स्पष्ट शब्दों में समझिएगा, आप लोग कोई बच्चे नहीं है। जनसंख्या में डेवलपमेंट होगा, जनसंख्या बढ़नी शुरू होगी यहाँ से। और जनसंख्या बनाने का एक और मोटिव होगा कि ज़्यादा लोग काम करने वाले होंगे, ज़्यादा लोग काम करने वाले होंगे। क्यों, उस क्यों चाहिए? क्योंकि कृषि में ज़्यादा लोगों की आवश्यकता होगी। उस समय पूरा देश खाली पड़ा था, जिसको जितने, जिसके घर में जितने लोग उतने लोग जंगल जलाओ, कृषि करो, उतना उत्पादन करो, उतना धनाढ्य बनो, उतना समृद्ध बनो। ये चीज़ क्लियर हो रहा है। यानी कि छोटे छोटे बस्तियों का विकास कहाँ से शुरू हो जाएगा? यहीं नवपाषाण से, क्योंकि मानव एक जगह पर स्थिर होकर रहने लग गया है। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अब एक चीज़ और मुझे बताइएगा, सुनिएगा कॉन्सेप्ट। मैदान में नदियाँ ज़्यादा चौड़ी होती हैं, तो यहाँ पर मानव के, प्राचीन मानव के वास इसलिए भी नहीं पाए गए क्योंकि चौड़ी नदियों को पार करने के लिए उनके पास साधन नहीं होता था। जहाँ से नदियाँ निकलती है, जैसे नर्मदा घाटी, ऊपरी नर्मदा घाटी, जहाँ पर नर्मदा बहुत कम चौड़ी है, वहाँ पर नर्मदा नदी को पार करना आसान होगा। ऊपरी उत्तराखंड में चले जाइए, बहुत कम चौड़ी चौड़ी नदियाँ हैं। नीचे चले जाइए पत्थर वाले इलाके में, वहाँ बहुत कम चौड़ी चौड़ी नदियाँ, उनको पार करना आसान होगा। यानी कि मानव पहले वहाँ रहते थे। अब मानव धीरे धीरे कृषि करने के लिए कहाँ पर आएगा? जहाँ पर मिट्टी है, जहाँ पर खेती करना आसान है, जहाँ पर जंगल होंगे, उनको जंगल को जलाकर काटना आसान होगा। क्या पत्थर पर कृषि हो सकता है? नहीं।
तो हम मैदानी भागों में मनुष्य उतरना शुरू हो जाएगा और जीवन जीना शुरू कर देगा। कितना सारा कॉन्सेप्ट मैंने बताया है आपको। विश्व स्तरीय संदर्भ में नवपाषाण युग लगभग में 9000 ईसा पूर्व में आरंभ होता है। भारतीय उपमहाद्वीप में नवपाषाण युग की एक ऐसी बस्ती मिली है जिसका समय लगभग में 7000 ईसा पूर्व बताया जाता है। यह पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में अवस्थित मेहरगढ़ में है, लेकिन यूपी का लहुरा देव भी माना जाता है। लहुरा देव यूपी में है, वो भी माना जाता है। लेकिन भारतीय प्रायद्वीप में सबसे पुराना कौन सा जगह है जहाँ पर कृषि की जाती थी? तो है मेहरगढ़, वर्तमान के पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में अवस्थित ये इलाका है। वहाँ के वर्तमान के पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है ये। आरंभ में पाँच हज़ार ईसा पूर्व से पहले इस स्थान के लोग मृदभांड का प्रयोग नहीं करते थे। विंध्य पर्वत के उत्तरी पृष्ठों पर पाए गए कुछ नवपाषाण स्थलों को पाँच हज़ार ईसा पूर्व तक पुराना बताया जाता है, किंतु समय अवस्था दक्षिण भारत में पाई गई नवपाषाण बस्तियाँ पच्चीस सौ ईसा पूर्व के आसपास में हमें दिखती हैं। ओके, अधिक पुरानी नहीं है। भारत के कुछ दक्षिणी और पूर्वी भागों में ऐसे स्थल महज एक हज़ार ईसा पूर्व के हैं जो नवपाषाण काल से संबंधित हैं। भारत में कुछ ऐसे स्थल भी हैं जो एक हज़ार ईसा पूर्व के हैं और नवपाषाण संस्कृति से संबंधित हैं और भारत में वो पाए गए हैं। इसको ध्यान रखिएगा। इस युग के लोग पॉलिशदार पत्थरों के औजार और हथियारों का प्रयोग करते थे। वे खास तौर से पत्थरों की कुल्हाड़ियों का इस्तेमाल किया करते थे। ये कुल्हाड़ियाँ देश के पहाड़ी इलाकों में अनेक भागों में विशाल मात्रा में पाई गई हैं। कौन से? तो पॉलिशदार पत्थर के हैंड एक्स, हैंड एक्स कहा जाता है, हाथ से चलने वाली कुल्हाड़ियाँ पाई गई हैं बहुत सारी। ओके, काटने के लिए इस औजार से लोग कई तरह के काम लेते थे। पौराणिक कथाओं में परशुराम तो कुल्हाड़ी से लड़ने वाले महान योद्धा बताए गए हैं। जो परशुराम भगवान हैं वो क्या हैं? तो उसी काल के मानव का देखिए, आप बाहर हिंदुइज्म में, सनातन धर्म में जो मानव का विकास दिखाया गया उसमें देखेंगे आप परशुराम पहले आते हैं, उसके बाद भगवान राम आते हैं, फिर कृष्ण आते हैं। क्यों दिखाया गया इस प्रकार से? तो एक प्रकार से जो भगवान विष्णु का नौ अवतार दिखाया गया है उसमें सबसे पहला अवतार कौन सा है? एक मिनट रुक जाइए। सबसे पहला अवतार है उसमें मत्स्य अवतार। मत्स्य अवतार का तात्पर्य है एक ऐसा अवतार जो केवल और केवल जल में रहता था, जो केवल जल में रहता। दूसरा अवतार बताया गया कच्छप को, जो जल और स्थल दोनों पर रह सकता था। तीसरा अवतार बताया गया मगर को, सॉरी सूकर को, सूकर को, सूकर, सुगर जिसको बोलते हैं सुअर, वो सुअर को बताया गया है। उसके बाद से चौथा, उसके बाद से अवतार जो होते हैं धीरे धीरे आप प्रोन्नत करके आप दिखाएंगे। सूकर के बाद छोटे यानी कि आ, कौन सा बामन अवतार दिखाया गया जिसमें छोटे से हैं भगवान, उनकी हाइट बहुत छोटी है, वो कोई पूर्ण मानव नहीं डेवलप हुआ है। उसके बाद से परशुराम का अवतार भी बताया जाता है। परशुराम का भी अवतार यो हिंसक मानव है जो गुफाओं में रहता है, जो हथियार हाथ में रखता है और किसी का भी गर्दन काट सकता है। उसके बाद भगवान श्री राम का जन्म होता है, उसके बाद से भगवान श्री कृष्ण का जन्म होता है। उसके बाद एक और स्पेस छोड़ दिया था कल्कि के लिए। इसमें क्रम में कहीं ऊपर नीचे हुआ हो तो मुझे माफ़ करिएगा, मैं आपकी धार्मिक भावना नहीं याद कर रहा हूँ, मैं भी इसी धर्म का बिलोंग करता हूँ। लेकिन मैं आपको क्या समझाने कॉन्सेप्ट को कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो डार्विन का सिद्धांत है क्रमिक विकास का, ये सनातन धर्म बहुत पहले से दिया गया है।
ये चीज़ क्लियर हो रहा है। तो धीरे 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 ही ये सब कुछ डेवलप हुआ है। ओके, आगे देखिए क्या है। नवपाषाण युग के निवासियों द्वारा व्यवहृत कुल्हाड़ियों के आधार पर हम उनकी बस्तियों के तीन महत्वपूर्ण क्षेत्र देखते हैं। उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्वी और दक्षिण का इलाका हम लोग देखते हैं। उत्तर पूर्वी समूह के नवपाषाण औजार में वक्र धार की आयताकार कुल्हाड़ियाँ हैं। उत्तर पूर्वी समूह की कुल्हाड़ी पॉलिशदार पत्थर की होती थी। देखिए कुल्हाड़ी के आधार पर भारत के अलग अलग भागों में अलग अलग प्रकार की कुल्हाड़ियाँ पाई गई हैं। दक्षिण में अलग पाई गई हैं, उत्तर पूर्व में अलग पाई गई, बीच में अलग पाई गई, ये सब अलग अलग। उत्तर पूर्वी समूह में देखिए क्या लिखा हुआ, वक्रधार कुल्हाड़ी पर ऐसे वक्र बनी होती थी। उत्तर पूर्वी समूह के पॉलिशदार पत्थर की होती थी, जिनमें आयताकार आयताकार दस्ता लगा होता था। कभी कभी कंधेदार खंतियाँ सोल्डर्ड हो या स्कंधीय भी लगी होती थी। दक्षिण समूह के कुल्हाड़ियों के बगलें अंडाकार होती थी और हत्था नुकीला होता था। किसका? तो दक्षिण भारत की बात हो रही है ये। ओके, एक मिनट रुक जाइए। अगला देखिए क्या है कि उत्तर पश्चिम में कश्मीर, कश्मीर की बात हो रही है। नवपाषाण संस्कृति की कई विशेषताएं जैसे गर्त आवास, यही पूछा गया था। एक जगह है देखिए बुर्ज होम है, जहाँ पर मनुष्य क्या करता था, दरअसल में ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती थी और घर बनाने की तकनीक विकसित नहीं हुई थी, लेकिन ठंडे इलाके मानव तो रह रहा है। उसने क्या किया, ज़मीन खोदा, ज़मीन खोदकर ज़मीन ऐसे खोदा, उसमें जाने के लिए एक रास्ता बना लिया और गर्त में रहने लग गया और इसको ऊपर से ढक देते थे। इसको कहा गया गर्तावास। गर्तावास का प्रमाण कहाँ से मिलता है? जम्मू कश्मीर से मिलता है। छोटे छोटे अंदर में गुफाएं बना लेते थे और उसमें रहते थे, ज़मीन के अंदर ज़मीन खोद कर, उसको कहा गर्त आवास। गर्त आवास इसका कहाँ से मिला? बुर्ज होम। बुर्ज होम जगह है कश्मीर में, वहीं से मिला है। ओके, मृदभांड की विविधता, पत्थर तथा हड्डी के तरह तरह के औजारों का प्रयोग, सूक्ष्म पाषाण का पूरा अभाव इसका एक महत्वपूर्ण स्थल है। बुर्ज होम, जिसका अर्थ होता है भुर्ज वृक्ष का स्थान, यह श्रीनगर से उत्तर पश्चिम की ओर 16 किलोमीटर दूर है। वहाँ नवपाषाण युगीन लोग एक झील के किनारे जमीन के नीचे घर बनाकर रहते थे और शिकार और मछली पर जीते थे। झील था तो शिकार करके मछली खाते थे और गड्ढा बनाकर उसमें जीते थे वो लोगों के। आगे देखिए क्या है, वे खेती से परिचित थे। एक अन्य नवपाषाण स्थल गुफकराल, जिसका अर्थ होता है कुलाल अर्थात कुम्हार की गुफा। गुफकराल कहाँ से मिला है? तो ये भी वहीं से मिला है। गुफकराल वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ के लोग कृषि और पशुपालन दोनों धंधे करते थे। कश्मीर में नवपाषाण युगीन लोग न केवल पत्थर के पॉलिशदार औजारों का प्रयोग करते थे, अपितु इससे भी मज़ेदार बात है कि वो हड्डी के बहुत सारे औजार और हथियारों का भी उपयोग करते थे। तो गुफकराल और बुर्ज होम आपको कहाँ पर मिलता है? तो ये कश्मीर में मिलता है। और वो औजार हथियार के न केवल पाषाण के बल्कि हड्डी के भी हथियार बनाते थे। भारत में सिर्फ चिरांद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक स्थान है जहाँ हड्डी के अनेक उपकरण पाए गए हैं। देखिए उत्तर भारत में, उत्तर के मैदान में केवल चिरांद ही एकमात्र जगह है जहाँ से हड्डी के उपकरण पाए गए हैं, बाकी कश्मीर वगैरह में थोड़े बहुत हमें मिलते हैं। ओके, यह स्थान गंगा के उत्तरी किनारे पर पटना से 40 किलोमीटर पश्चिम में है, वर्तमान के अपने छपरा के पास है, सारण जिला में। यहाँ के उपकरण हिरन के सींग के हैं और परवर्ती नवपाषाण परिवेश में 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र पाए गए हैं। यहाँ बस्ती इसलिए संभव हुई क्योंकि गंगा, सोन, गंडक और घाघरा इन चार नदियों का संगम स्थान होने के कारण यहाँ खुली जमीन उपलब्ध थी। यही है छपरा और सारण जिले की सबसे मुख्य विशेषता क्यों इस इलाके की, क्योंकि यहाँ पर चिरांद इसीलिए पाया गया, इस यहाँ पर मनुष्य इसीलिए रहता था क्योंकि ये चार नदियों का संगम का इलाका था और यहाँ पर रहना और यहाँ से आवागमन करना बेहद आसान था, इसीलिए यहाँ पर वो लोग रहते थे। यहाँ पर की नवपाषाण संस्कृति पत्थर के औजार के कमी ध्यान देने योग्य है। यहाँ पर पत्थर के औजार नहीं मिले हैं हमें, यहाँ पर हमें क्या मिला है तो यही आपको हड्डी वगैरह का हथियार यहाँ पर मिलते हैं। दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के, दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के दक्षिण में रहता था और वे लोग आमतौर से नदी के किनारे ग्रेनाइट वगैरह के उपयोग करते थे। यहाँ पर देखिए क्या है, सॉरी, बुर्ज होम के लिए रुखरे धूसर मृदभांड का प्रयोग करते थे। यह रोचक बात है कि यहाँ कब्रों में पालतू कुत्ते भी अपने मालिक के शवों के साथ दफनाए जाते थे। बुर्ज होम में यह सबसे बड़ी खासियत है बुर्ज होम का। दो खासियत है, एक है गर्तावास और दूसरा क्या खासियत है कि यहाँ पर पालतू कुत्ते को उसके मालिक के मृत्यु के साथ में उसमें कब्र में दफना दिया जाता था। ये सबसे बड़ी खासियत है और इसके बारे में बार बार PCS में, UPSC में रिपीट कर करके सवाल पूछे गए हैं कि कौन सी ऐसी जगह पर जहाँ पर पालतू कुत्ते को उसके मालिक के साथ दफनाया जाता था, तो बुर्ज होम था वो। पालतू कुत्ते को उसके मालिक के साथ कब्र में दफनाने की प्रथा भारत के अन्य किसी भाग में नवपाषाण युग लो, युग लोगों में शायद थी ही नहीं। नवपाषाण भारत में और कहीं पर भी ये प्रथा नहीं थी। बुर्ज होम वास स्थान की सबसे पूर्व की तिथि सत्ताईस सौ ईसा पूर्व की है, किंतु चिरांद में मिली हड्डियों की तिथि 2000 ईसा पूर्व से बहुत पहले की नहीं रखी जा सकती है और संभवतः यहाँ के औजार पछेती नवपाषाण काल के हैं। पछेती नवपाषाण का तात्पर्य होता है बाद के नवपाषाण काल के हैं यहाँ के औजार। ओके, आगे देखते हैं क्या है। अगला देखिए क्या है, नवपाषाण युग के लोग दूसरा समूह, कौन सा समूह? दूसरा समूह दक्षिण भारत में, अभी मैंने यही पढ़ दिया था पहले, दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के किनारे में था। वे लोग आमतौर से नदी किनारे ग्रेनाइट पहाड़ी के ऊपर या पठारों में बसते थे। वे पत्थर की कुल्हाड़ियों का और कई तरह के प्रस्तर फलकों का उपयोग करते थे। पकी मिट्टी की मूर्तिकाओं से प्रकट होता है कि वे बहुत से जानवर पालते थे। उनके पास गाय, बैल, भेड़, बकरी होती थी। वे सिलबट्टे का प्रयोग करते, जिसे प्रकट होता है कि वे अनाज पैदा करना जानते थे। कहाँ पर? तो देखिए, एक तो हमें मिला कहाँ पर, एक हमें मिला गंगा घाटी में, जो अपने चंपारण में छपरा के पास है, चंपारण बोल रहा हूँ, छपरा के पास है, सारण में। एक आपको मिला कश्मीर में गर्तावास, और एक आपको कहाँ पर मिल रहा है? दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के तट पर पहाड़ पर रहते थे। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। तीसरा क्षेत्र जहाँ नवपाषाण युग के औजार मिले हैं असम की पहाड़ी। पूर्वोत्तर भारत में देखिए, असम की पहाड़ी में नवपाषाण औजार भारत के उत्तर पूर्वी सीमा पर मेघालय के गारो पहाड़ी में भी पाए गए हैं। गारो पहाड़ी में किस काल के औजार पाए गए हैं? तो नवपाषाण काल के पाए गए, नवपाषाण काल के पाए, पाषाणों में सबसे अंत का समय का पाया गया है।
इसके अतिरिक्त हम विंध्य के उत्तरी पर्वत, मिर्जापुर, इलाहाबाद जिले में कई नवपाषाण स्थल पाते हैं। मिर्जापुर, इलाहाबाद, विंध्य के ऊपरी पर्वत इलाकों में भी कई सारे नवपाषाण का स्थल हमें मिले हैं। इलाहाबाद जिले के नवपाषाण स्थलों के विषय में बतलाया गया है। यहाँ ईसा पूर्व छठी सहस्राब्दी में भी चावल का उत्पादन होता था। कहाँ पर? तो इलाहाबाद जिले के नवपाषाण इलाकों में। अगला है कि जिन किन्हीं नवपाषाण स्थलों का या नवपाषाण परतों वाले स्थलों का उत्खनन हुआ है उनमें प्रमुख है कर्नाटक में मास्की। अब इसको नोट डाउन कीजिएगा क्योंकि यहाँ से सवाल पूछता है। कर्नाटक में मास्की, ब्रह्मगिरी, हल्लूर, कोडक्कल, पिकलीहल, संगनकल्लू, टी नरसीपुर और तैकटकटकोट और तमिलनाडु में पय्यमपल्ली, ये सब क्या हैं? दक्षिण भारत नवपाषाण के ये सब के सब स्थल हैं। नवपाषाण कालीन ये सब दक्षिण भारत में स्थल हैं और यहाँ से नवपाषाण स्थल के प्रमाण पाए गए हैं। अगला देखिए कि आंध्र प्रदेश का महत्वपूर्ण नवपाषाण स्थल जान पड़ता है उतनूर, जहाँ दक्षिण भारत में नवपाषाण अवस्था के 2000 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक जारी रहा, 2000 से 1000 तक। कर्नाटक के पिकली हल के नवपाषाण युगीन निवासी पशुपालक थे और गाय, बैल, बकरी, भेड़ आदि पालते थे। वे खंभे और खूंट गाड़ कर मवेशियों के बाड़े बनाते थे और उनके बीच में मौसमी, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ये फोटो है पूरा उन सभी जगहों का, ये भी दिखाऊंगा मैं, आ, ये इंपॉर्टेंट है। मौसमी शिविरों में वो रहते थे। इन बारों में गोबर जमा करते थे और जो सामान्य मनुष्य का जो जीवन शैली होता वो सब कुछ वो करते थे। नवपाषाण युग के निवासी सबसे पुराने कृषक समुदाय थे। वे पत्थर के कुदालों और खोदने के डंडों से जमीन खोदते थे। डंडों में एक से अधिक किलोग्राम वजन के पत्थर के छल्ले लगे रहते थे। पत्थर के पॉलिशदार औजारों के अलावा वे सूक्ष्म पाषाण फलकों का भी उपयोग करते थे। माइक्रोलिथिक हथियारों का भी वे लोग उपयोग करते थे। अब अगला है मेहरगढ़ के बारे में। मेहरगढ़ में बसने वाले नवपाषाण युग के लोग अधिक उन्नत थे। वे गेहूं, जौ, रुई उपजाते थे और कच्ची ईंटों के घर में रहते थे। पहली बार पूरी दुनिया में अगर कहीं पर रुई का उत्पादन हुआ है, कपास का उत्पादन हुआ है, तो कहाँ पर हुआ है? तो भारत में ही हुआ है। और इसको ध्यान में रखिएगा, पहली बार कहाँ पर हुआ है उत्पादन? तो भारत में ही हुआ है। क्योंकि नवपाषाण अवस्था कई वासस्थल अनाजों की खेती करते थे और पशु पालते थे, अतः उन्हें अनाज रखने के बर्तनों की जरूरत हुई और बर्तन की ही आवश्यकता पूरा करने के लिए उन्होंने मृदभांड बनाए, मिट्टी के बर्तन उन्होंने बनाने शुरू कर दिए। क्यों? क्योंकि पहले उन्होंने कृषि शुरू की, पशुपालन शुरू की, उसके बाद फिर पकाने, खाने और पीने के पात्रों की आवश्यकता हुई। अतः कुंभकारी यानी कि जो कुम्हार होते हैं उनका काम यहाँ से शुरू होता है। आरंभ में हाथ से बनाए गए मृदभांड मिलते हैं। पहले तो हाथ से बनाए हुए हमें मृदभांड मिलते हैं। मृदभांड का मतलब है जो मिट्टी का बर्तन होता है। बाद में चाक पर बनने वाले यानी कि चाक का आविष्कार हो गया। तो पहले पहिया का आविष्कार होगा, पहले चाक का आविष्कार होगा, तो पहले पहिए का आविष्कार होगा, फिर चाक का होगा। इन बर्तनों में पॉलिशदार काल मृदभांड, दूसरा मृदभांड और चटाई के छाप वाले मृदभांड शामिल हैं और ये सब हमें बाद में मिलने लग जाते हैं। पहले हाथ से उन्होंने बर्तन बनाए, फिर उन्होंने चाक पर बनाना शुरू कर दिया। चाक का आविष्कार आपने पढ़ा होगा बच्चों बचपन में भी।
नवपाषाण युग के लोग स्लेट, कुल्हाड़ी, वसूले, छेनी आदि उड़ीसा, छोटा नागपुर के पहाड़ी इलाकों में पाए गए हैं, परंतु मध्य प्रदेश के कुछ भागों में उत्तरी दक्कन कई प्रदेशों में नवपाषाण बस्तियों का अभाव आभास आमतौर से बहुत कम मिलता है, जिसका कारण है यहाँ के पत्थर नहीं थे जिसे आसानी से खरीद कर चिकना किया जा सके। ऐसे पत्थर भी तो हो जो आसानी से पॉलिश किए जा सकें, इसलिए ऐसे पत्थर जहाँ पर पाए गए हैं वहीं पर इस तरह के हथियार भी पाए गए। और धीरे धीरे इसके बाद आपको क्या दिखेगा, इसके बाद दिखेगा कि 9000 से 3000 ईसा पूर्व के बीच का अवधि पश्चिम एशिया में भारी तकनीकी प्रगति हुई, क्योंकि इसी समय में लोगों ने खेती, बुनाई, कुंभकारी, भवन निर्माण, पशुपालन, लेखन सब कुछ का विकास किया धीरे धीरे, और इसके बाद से सभ्यता बदलती चली जाएगी। तो ये था आपका नवपाषाण, यानी कि मानव अब खेती करना शुरू कर चुका है। इतिहास में हम कहाँ तक आ गए हैं, मानव खेती करना शुरू कर चुका है। अब क्या डेवलप होगा, तो अब डेवलप होगा संस्कृतियाँ, कल्चर। मैंने पहले ही बताया आपको कि अब कौन-कौन सी चीज़ें डेवलप होंगी। छोटा-छोटा परिवार बनेगा, परिवार से एक कुल बनता है, कुल से एक छोटा सा टोला बनेगा, फिर गांव बनेगा, और संस्कृतियां डेवलप होने शुरू होने जाएगी। बस्तियां मिलेंगी, अब हमें अस्थायी निवास उनका मिलने लग जाएगा। तो अगले चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, ताम्रपाषाणी कृषक संस्कृतियां अगले वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे। आप लोग नहीं देखेंगे तो फिर मैं कैसे पढ़ाऊँगा। देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, तभी तो कोई पढ़ाएगा, नहीं तो बिना देखे कोई क्यों पढ़ाएगा। तो छियालीस सैंतालीस मिनट बोलना पड़ता है, काफ़ी मेहनत लगता है। ओके, तो चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच आप सभी का।